और रवीबार की जब प्रवब प्रदोश परती है तो शिव बेलपत्र के पेड़ के नीचे निवास कर। तो शिवा कुरान कर रही है, कि प्रदोष का जो ब्रत है, आप करें ना करें वो आपके उपर है, पर प्रदोष के कुछ नियम ऐसे हैं, जो हमारे भीवन में सुप्रदान कर सकते हैं। मान वो अगर धन नहीं तो प्रदोश के लिए लगा कर दुख्धानिस्त्रू दुख्धानिस्तरूइशी कम सेखंग पाँच प्रदोश करना और पहले प्रदोश के बाद में अंतराना प्रारण हो जाएगा कही नहीं महगवान राहे खोल देगा कुछ ना कुछ अच्छा होना परार्म हो जाएं तो फोड़ना नहीं कि अब मेरा काम होने लगा तो बार्त करना ही तीसरा करम काहर है अगर मान दो कि आप किसी एक्जाम में बेट रहे और उस एक्जाम को देते क्ए साल हो गया तर आपको पी लक्षी ही दिश्चित नहीं हुए, आप नहीं पहुची नहीं पाए, आपको पास रहना है, वो एक्जम किसी भी हाल अपने रिकान है, माराज तो भी प्रदोश कबरत, माराज ज्यान देना, एक खाकर के पत्ते की पत्तल पर, जो पत्ते की पत्तल आती है, उस पत्ते की पत्तल पर, माराज साथ बेल पत्तर को डंडी मिलातर रखना है, यह साथ बेल पत्तर को डंडी का सिरा, सातों का एक जगा पर होना चाहिए, यह जो डंडी है, एक ही स्थान पर साथ बेल पत्तर की होना चाहिए, जिस जगहा पर डंडीयां रहे, उसी स्थान पर, नीचे की जलाधारी नहीं बनाना है आपको, केवल एक शिवलिन का निर्मान करना है पार्थी की, यह केवल परदोश के जिन करना है, परदोश काल के अंतरगत, चाहिए ठाली में रख लो, ठाली में उस पत्तल को रख लो जिससे लेग जाने में दिक्कत ना हो, तो पत्तल पर ही बनेगा, ठाली पत्तर के अंतरगत नहीं है, मतलब ठाली ले लो मना नहीं है, पर पत्तल उसमें जरूर रहो, उसके उपर शिवलिंग का निर्मान कर दिया जागत, अपनी कामना करकर प्रदोश काल के अंतरगत, साध काली मिर्ची, साथ लो, साथ कमल गट्टे, साथ शमी पत्तत, शंकर भगवान को समर्पित कर दो, जलका चीता देकर, पूजन करकर, और घीका दिया लगाता, कुछ तेर बेट करकर श्री शिवाय नमस्तु भ्याम का जाब करिये एक कमल गटा एक लोंग एक काली मिटी एक शमी पत्र उसमें से उठा लीजिए अपने कामना करकर जब विसर्जन करने जाएं तो एक बेल पत्र को भी उठातर अपने पास में रखने एक्जाम देने के लिए जाएं तो अपने कमरे के प्रिक्षा जिसमें आप पड़ाई करते थे उसी रूम में उसे कटोरी में खुला छोड़ कर जाएं माता को कट कर जाएं कि हम ये रख कर जाएं और आते सी एक्जाम देने जाएं तो इसको इसपरश कर जाएं बापिस आएं तो इसपरश करें ऐसी कोई परिच्छा नहीं हो सकती जिसमें से तुम निकल नहीं सकते उत्रिन होगे ही हार क्यों हो तो एक प्रियास करिएगा पर करना प्रदोश के दिन ही है अपने प्रदोश कर लिए आपने सारे अनुस्ठान कर लिए बहुत सारे उपाई भी करें तो शुक्रवार के दिन अगर शंकर के मंदर में जल चड़ाया जाए तो नारी का अखंड सुभाग्य होता है शुक्रवार के दिन बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर गरत का दिया लगा कर शरीर में जो रोग है उसका इसमर्ण कर देखना जो बच्चा चिर्चिड कर रहा हूँ, बहुत गुस्सा कर रहा हूँ, बहुत गुस्सा, जो बहु चिर्चिड कर रही हो, जो सास चिर्चिड कर रही हो, भाई, बंदो, कुटुम कोई चिर्चिड कर रहा हूँ, बहुत कलेश घर न हो रहा हूँ, एक कटोरी में पानी लो, शिव जी का नाम लेकर तुम्रुका जी का नाम लेकर थोड़ा सपानी का आचमन करा दो, दस मिट पांच मिट में एकदम चुप, लड़ी नहीं सकती, गुस लच्ष में सब्सह्याता प्रसंद गोगों से नाम रती हॅट? उसका भी प्रमान हमारे सहस्तर में लिखा हुआ है, कि अगर तुलजी का कुंड पूर्य है, तो बन्स की ब्रदी करता है तुलजी का कुण्डा अगर अगर शड़ाकृति का है छफ़ट्भलगवाला है गर में संपधा की बरदी करता है इतुल्जी के कुंड़ का आभी प्रमान हमरीत सास्तों में नारेन आप उस्तों कर सकते हो भगवान नारेन ने तब लच्छमी से कहा एक काम करो बेल पत्री के पेड़ के नीचे बेटकर लच्छमी तुम अनुस्थान करो तुमारे भाईयों के विवहा के लिए इसलिए आज भी हमारे हिंदु धर्म की रीती है कि बेल पत्री के नीचे तुमारा रातлек को शाम को छे बज़े से लेकर राती को आथ बज़े तक तुमारे निवास होता जैसे पीपल के पेड में द्युक्ताणा का निवास आपको आप लोग ने ने यदी पुरान पढ़ी होगी या सुनी होगी तो इसमें स्पिस्ट कहा है पीपल के उप सुबा साथ वज़े तक ब्रह्मा जी का वासा साथ वज़े से लेकर साड़े-दस वज़े तक पीपल के व्रक्ष में भगवान विश्णू का वासा होता है कितनी बज़े तक शाडइh दस से लेकर साडइh 11 12 बज़े तक people के ब्रक्ष में kami पित्रों का बासा होud इसलिए हमारे यहां पित्रों को स्राद बक्ष में जो भोजन राय जाता है और साडइh 10 से 12 के बीच में कराय जा बारा वजे के बाद पीपल के व्रक्ष में दोपाहर के देड़ वजे तक आहूतों का वासा रहता है आहूत कौन जो गर्व में सांत हो गए जो कुवारी अवस्था में शांत हो गए जो जनम लेने के बाद उनका भिवा नहीं हुआ और शांत हो गए उन आहूतों का वासा उ इसलिए शाम के समय पीपल की परिक्रमा नहीं होती है। साथ बजे के बाद में पीपल के व्रक्ष में रातरी को नो बजे तक कुवेर का वासा होता है। फिर नो बजे के बाद में प्रेत वास चलू होता है पीपल के व्रक्ष में। उसी तरह बेल पत्री का जो व्रक्ष है उस बेल पत्री के व्रक्ष के नीचे रात्री को आड़ बजे से लेकर बारा बजे तक पीप बेल पत्री के पेड़ के नीचे कुबेर का निवास होता है महाराई कुबेर का निवास रियास करा करो इसी बेल पत्री के पेड़ के नीच आप जाब करते और आपको मालूम पड़ गया कि शरीर में मुझे ये रोग हो गया है मुझे शुगर हो गया है मुझे वीपी हो गया है मेला ब्रेट टेशर उंचा नीचरे रहा है कोई बयंकर रोग मेरे इस्तिदार को कोई कैंसर जिसा रोग हो गया किसी को कोई थाइरेड ह grayson नीचे महामृतिंज्य मंत्र का जाब जो शुकरवार घी का दिया लगा करकर का है उसके रोगे दिवडीदेव महादेव समांब्त करते चल करते जाते हैं ये संजीवनी मंत्र शुकर तो को शुक्तर को दिया था इसलिए उसकी प्रदाब शुक्तरवार के दिन बेलपत्री के व्रक्ष के नीचे बेट कर गरत का दिया लगा कर शरीर में जो रोग है उसका स्मर्ण करकर शंकर जी से बिनाय करकर हे भोले नात आपने शुकर देवता को संजीवनी मंतर दिया है तो क्या आप मेरे को वो मंतर परदा नहीं करोगे मेरे रोग मेरी बिमारी मेरे दुख को आप नहीं हरोगे शिवत से कहो ये शरीर आपने दिया है और भजन करने के लिए दिया है इसमर्ण करने के लिए दिया ह तो समालोगे भी आप और बेल पत्री की और मुख करकर घीका दिया लगा कर महामर्ति उन्जे मंत्र का स्मर्ण कर लेने पर धीरे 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 वो रोग समाप्ति की और आप्ता चले जाए अगर आप शंकर भगवान को एक लोटा पानी अगर शिव को समर्पित कर रहे हो स्वेत पुष्प को रख कर शंकर जी के ऊपर सफेद फूल को चड़ा कर अगर एक लोटा जल्वी एक फात्र जल्वी शंकर को समर्पित कर रहे हो तो यह लच्छिमी के लिए ही तो कर रहे हो दुनिया के लोग नारेंड नारेंड करते हैं दुनिया के लोग आपका भजन करते हैं पर सत्य माइने में कहूं ना तो मेरे बिना दुनिया के लोगों की नहीं चल सकती मेरे बिना दुनिया नहीं चल सकती संसार मेरे बिना नहीं चल सकती संसार में तुझे कहता हूं लक्षम तेरी पूर्ण वता कहां हुगे लच्मी की आख से आसी बहने लगे आज आपने मुझे अपूर्ण कर रहे हो आपको यह घ्यात हो रहा है आप मुझे अपूर्ण कर रहे हो बगवान करते हैं हां लच्मी में तुझे अपूर्ण कर रहे हो बगवान करते हैं हां लच्मी में मेरे हैं तो क्यों रो रह रहे हैं घृदिया प्ति नहीं तो कहाएं तो क्यों रोना चल मेरे साथ और सरसत्य मयां मतवा रच्मी को लेकर सता कर भी गए अ कि मत starchmi को देखा और सब्सक्राइए इसा इख रूप और घृँगा कि भी है इसाय त्यकिनि दोनों आज मेरे पास में अलुए, क्या हुआ, पारवती जी कुछ बोलती ही, शिव जी का धिहान मता सरस्थी की और लच्वी की योग और भगवान शंकर जाना गए, कि आज भगवान नर्यन ने लच्वी जी को अपून कहा है, अब देखे माता पारवती क्या कर सकते, इसको पूर्ण बनाने के लिए करेगी क्या हुआ माता सरस्ती जी लच्मी को अपूर्ण के दिया हां तो क्या सोचना उसके लिए इसको मैं अभी पूर्ण बना देते हैं माता जगजन्य पार्वती ने गोदी में विराजमान गड़ेजी को उठाया और उठाकर लच्मी जी की माता पार्वती जी ने संपूर्ण भ्रमांड में एक सिद्धता प्रदान कर दी कि अपने गोदी के लाल को अपने गोदी के पुत्र को माता ने लच्छमी की गोदे में देता लच्छमी को पूर्ण पूर्ण यहां तक विश्णु पूरान करती है संद पूरान करती है कार तुल्सी का कुंड गोल है तो वह वंश की ब्रदी करता है तुल्सी का कुंड अगर शड़ा कृतिका है छे फलगवाला है तो घर में संपदा की ब्रदी करता है तुल्सी का कुंड की आकरती कैसी होना चाहिए तुल्सी का कुंड होना कैसा चाहिए उसका भी प्रमान अमरिया इसकंद पुराण में लिखा हुआ है विश्णु पुराण में लिखा हुआ है आपको क्या किस रूप में चाहिए जगबाऊंगे दुक्त निकाल देंगे और दवार लगांगे घुयआ चूना लगाते रहेंगे जिसका फल हम पाँगा हम क्यों न एससा करम करें जिसके फल को हम पाद सकी हमconstant न ही लें जिप्वाल होता है आप लोग कई देखें होंगे किसी के अन च़र पंडा वान रिभान है और भी द्हुझ सुर्णा है हम संपग Αंहल कि यहीं तुलसी जी को पानी चड़ाएंगे, यहीं संकर जी को चड़ा देंगे, दोश, तुलसी के कुंड के नीचे हम सर्फ देव को रख देते हैं, नाग देवता रख देते हैं, पानी चड़ाएंगे, पातरी रख देते हैं, नहीं, उसका दोश, हम सब को सयम अगर गल्त वारास टरू करता है जिसके मार्ग घर में तुकड़े हो रहा हो तो तीन कौन का कुंडा घर में रत्त कुजा करने पर तरिवार्प हो जाए पांच्वा गार्डन में बिना कुंड का जो तुलसी का पोधा रूपित होता है बिना कुंड के एक बगीचा जैसा भो दिया जाता है तुलसी तुलसी इतनों हो जाती है माराज वहां पर संपदा तो रहती है पर चिन्ता वहुत रहती क्यों घर के धरवाजे के बाहर इतनी mam वगेचे में तुलसा कर दी कोई निकल कर जा रहा था उसने ठुग दिया कोई निकल कर जा रहा था उसने पानी डाल दीया कोई स्वान ने कुट्टे ने किसी ने बिली ने गंदगी कर दी उसता दोस आपको लगेगा इसलिए कुंड के अंदर तुल्सा कर देगा जो तुम्हें बगीचे में तुल्सा लगाई यह गाड़न तुल्सा कर देगा पर चिंता को बढ़ा देगा पाच मारा है चटा Ha Ta Farm तुल्सी के कुंड को तीन धार पर लटका कर रखेंगे कई जगा पर आपने दाएगा उसको तीन जो तार होते हैं पीम्हें जो चेनल लग गई भोजन तयार हो गया बस खाने वेटे हो और थाली खसक गई समझ लेना कि तुल्सी को अधर पर लटका कर रखा इसलिए कारे को हो रहा है बनने वाले चार दिन बाद यह काम होने वाले लग रहा है कि इसमें इतना फल मिलेगा लग रहा है इस वेपार को करेंगे लि तुल्सी का साथ कुंडा के गर के आंगन में है एसा चोटा सा कुंड भगवान के लिए रोपित करें प्रती दिन भगवान की सेवा करते समय सम्मुक रकर उसकी अराधना करना फिर उसकुंद को वापिस बाहर ले जाकर रखना फिर दूसरे दिन पूजन के समय पर कुंड को लाकर रखना हम तो यहां तक करते हैं विश्णुपुराण गर्ग सहीता कल्यान का तुलसी यंग यहां तक वर्ड़न करता है कि आप पूरे साल यह नहीं कर सकते कंसे कार्थिक के महीने में भगवान के सामने तुलसी का छोटा कुंड चोकोर वाला बोल नहीं चोकोर कुंड लाकर वगवान के सामने तो किस चीज के लिए का गया तुलसी का कुंडा एक भाहर हो एक घर के अंदर मंदिर के सामने पूजन के लिए रखा जाए तो कहते हैं उस घर में वैभव सत्का संपदा लच्मी सम्रद्धी करते ही शानती की कभी कमी नहीं कभी प्राप्श सुख्य की आनंद की साथ करा के कुंड साथ करा के कुलसी के रोग कर्णान हमारे आव aan-विष्णु परहन में चीया के आए आकपिस भाव सूदियिडर्य मारत इस्तनियों के नारियों के जितने भी रोग होते हैं बिमारियां होती हैं रजो धर्म से जुड़ी हुई जो भी तकलीफे होती हैं उसका भी व्याख्यां देवी भागवत में स्पष्ट कहा गया गूलर का फूल फर्थाथ जो देवी जी को माता जी को जो घंटी वाला फूल चड़ता है लाल कलर का गूलर का फूल माता की च्रणों को चुआ कर तुल्सी के पोधे का इसपर्ष कराकर जो नारी को रजो धर्मस से जुड़ी हुई परिशानिया होती हैं उसके अंतरगत वो फूल तुल्सी का पोधा दिखाते हुए खिला दिया जाता है तो ती तुल्सी की माला रुद्राक्ष की माला आपके कंठ में होगी तो 21,600 स्वास जो मनुष्य के शरीर से प्रती दिन निकल रही है उस स्वास के बल पर आपकी घट की जिव्या से वो मंत्र जाब हो जाएगा उसका पुनने आके खाके में तुमारे गले में जो तुल्सी की माल हो तुमारे गले में जो रुद्राक्ष की माला हो उसमें मनके 108 होना चाहिए या 108 से भी ज्यादा होना चाहिए कम मनके की माला मत पेना गले में बारिक बारिक मनके की कर लो चोटे से चोटे मनके की कर लो सो से भी जादा हो 108 से भी जादा हो क्यों क्यों क्योंकि गले में ना निकले अरे ओना का ना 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 नाय वले तुमारे तुम्हारे हाथ कुति कं माला ना न है ब्ले में Siri निख्णा मतकरना कमारी सुनों स cellar इंडर से प्रती दिन निकल रहे है एकने तुम् 思 guide तुसका प्रप्त हो जाएगा ज्यान रखना गले में मनका होना जरूरी है बले रुद्राच का एक मनका हो तुसका फ्खल मिलेगे गटेगा पर्मकुरान गर्ग सहीता में भी आप दुनेंगे तो मिल जाए गिता प्रेज गोरकपुर की तुलसी अंक निकालेंगे तो उसमें मिल जाएगा दो व्रक्ष ऐसे हैं जिनके नजदीक में जो दिया जाता है श्री शिवाई श्री शिवाई नमस्तुभ्यम दोस्तकों हरहर महादेव हमारे यूट्यू चैनल में आपका स्वागत है पुजी गुरू जी ने अपनी कथा में विसेस उपाय बताए हैं दर्शक चढ़ा दे तो उसकी मनोकावना अवस्य पूरी हो जाती है साथ है आपके घर में जो भी समस्य होगी जैसे बीमारी बच्चों के पढ़ाई में मन नहीं लगता हो इस उपाय करने से छुटकारा मिल जाता है दर्शकों बसंद पंचमी के दिन आपको दीपदान अवस्य करन पहला दीपक आपको महादेव के मंदिर में लगाना है दूसरा दिया आपको मा सरश्वती जी के मंदिर में जला दीजिएगा और एक दीपक आपको बेलपत्री के विर्च के नीचे लगाना है क्योंकि बेलपत्री के विर्च के नीचे मा लच्मी का वास होता है और अन्य धन से भंडार भर देती है दर्शकों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करें कॉमेट बॉक्स में हर हर महादेव घर घर महादेव जरूर लिखें